जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel goal Indian Army में। दोस्तों, Indian Army ने अपनी महिला अग्निवीर भर्ती की जो भर्ती प्रक्रिया है उसको स्टार्ट कर दिया है। इसी कड़ी में Indian Army ने अपनी प्रक्रिया को एक कदम और आगे बढ़ा दिया है। दोस्तों, जैसा कि पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि Indian Army में जो गर्ल्स के फॉर्म है वो भरना बंद हो चुके हैं और इस बार Indian Army में गर्ल्स के हजारों की संख्या में फॉर्म रद्द हुए हैं। हमने ये भी बताया था कि किस वजह से आपके फॉर्म है वो रद्द हो चुके हैं और क्यों रद्द हुए हैं, क्या-क्या गलतियां आपने की हैं जिसकी वजह से लड़कियों के फॉर्म रद्द हुए हैं। और हमने आपको ये भी बता दिया कि आप अपना रोल नंबर किस तरीके से चेक कर सकते हैं। आपका रोल नंबर जारी हो चुका है, तो जिन भी कैंडिडेट ने अपना रोल नंबर चेक कर लिया है तो बहुत ही अच्छी बात है। जिनका रोल नंबर जारी हो चुका है तो इसका मतलब ये है कि उनका फॉर्म Indian Army ने एक्सेप्ट कर लिया है, तो ये बहुत ही अच्छी बात है जिनके रोल नंबर आ चुके हैं। तो अब मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो फॉर्म रद्द हुए हैं Indian Army में, हज़ारों की संख्या में हज़ारों लड़कियों के फॉर्म रद्द हो चुके हैं, तो इसका सीधा-सीधा प्रभाव आपकी cut off पर पड़ने वाला है, क्योंकि आपका जो कंपटीशन है वो और कम हो चुका है। काफ़ी संख्या में ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके फॉर्म रद्द हो चुके हैं और वो अब भर्ती प्रक्रिया में Indian Army की नहीं जाएंगे और वो पहले ही बाहर हो चुके हैं। तो इसका सीधा सा प्रभाव आपकी cut off पर पड़ने वाला है। आपकी cut off और थोड़ी सी कम होने वाली है, ये बात तो बिल्कुल कंफर्म है। तो ये चीज़ मैंने आपको बता दी क्योंकि काफ़ी लड़कियां पूछ रही थी कि सर इतने फॉर्म रद्द हुए हैं तो क्या cut off कम जाएगी। तो यहाँ पर मैं आपको बता दिया कि हाँ, cut off और ज़्यादा कम जाने वाली है, इसलिए आपको मेहनत करने की ज़रूरत है, अपनी तैयारी में लग जाइए। और अब मैं आपको बताऊंगा कि क्या टेंथ के नंबरों की मान्यता खत्म हो गई है। तो यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूं कि टेंथ के नंबरों की मान्यता इस साल ख़त्म नहीं हुई है, आपके टेंथ के नंबरों की मान्यता है, क्योंकि टेंथ के नंबरों के आधार पर ही आपकी cut off लगेगी और आपका एडमिट कार्ड उसी के अकॉर्डिंग आएगा, आपको फिजिकल के लिए उसी के अकॉर्डिंग बुलाया जाएगा। इसीलिए इस बार आपके टेंथ के नंबरों की मान्यता खत्म नहीं हुई है, तो ये चीज़ भी आपको क्लियर होनी चाहिए। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने ये दूसरी चीज़ भी आपको बता दी और आपका जो cut off है और एडमिट कार्ड है वो एक दो दिन में जारी होने वाला है। तो जैसे ही Indian Army का कोई भी नया नोटिफिकेशन जारी होगा इससे जुड़ा हुआ, cut off से जुड़ा हुआ, तो हम आपको सबसे पहले अपने चैनल पर आपको बताएंगे। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, चैनल पर बने रहना। तो दोस्तों, यहाँ पर ये चीज़ मैंने आपको क्लियर की है क्योंकि काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे, इसलिए मुझे ये वीडियो बनानी पड़ी। और दोस्तों, अगर अब भी कोई आपका डाउट या सवाल है तो आप हमें कमेंट में लिख दीजिएगा, हम उसके ऊपर भी एक अलग से वीडियो आपको बना देंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में केवल इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।